सुहेरो दोस्तो आज हम आ गए हैं हमारे घर के नियरभाई पार्क में हमने सुचा की संड़े है चलो कुछ अलग करते हैं मॉल वाल तो यहां पे घूमना बहुत बार हो गया है तो हमने सुचे चलो पार्क में जाते हैं फिर बचपन की यादे भी ताजा हो गई मैं इस पार् पापा ने बताया कि यह बोर्ट चलाने जैसा है जिसे की बोर्ट पुरी स्ट्रेंथ लगती है मैं अपना पुरा बॉड़ी वेट लिफ्ट कर रही थी उसके दौरान और यह मैं और मेरे पापा अभी मैं और मेरे पापा वह वाकिंग वाला कर रहे हैं यह आपके लेग्स के लिए बहुत अच्छा है पिर आप देख सकते हैं वहाँ पर कोई एक अंकल आंटी भी एक साइकलिंग करती हुई है और बहुत सार यह एक्सराइस वाली मशीन थी यहां पर यह देख सकते हैं यहां पर पार्क यह बहुत बढ़ा था यहां पर दूसरे सेक्शन में जूले बच्चों के लिए वगेरे थे और यह एक्साइस के लिए अरिया था फिर उसके बाद हमारे छोटे छोटे भाई छोटे प्यारे भाई ने भी बहुत सारी मस्ती किया और यह बेसिकली वेस्ट के लिए कमर के लिए हातों के लिए एक्साइस हो रहा है हम स्ट्रेच कर रहे ह उसके बाद Next exercise यहां पर दोनों साइड मैं से मूँआ खड़े ए उसके बाद पर next exercise अपन कुछ और करेंगे जैसे कि यहाँ पर अलग अलग देख सकते हैं weight lifting and all भी यहाँ पर और यहाँ पर हुम है फिर से यह अभी और एक waste के लिए है ऐसे करके toggle करना है आपको कमर ही लानी है बड़ी है ठुमका लगाना है तो अभी मेरे पापा भी कर रहे है वह rowing boat वाला जो मैंने बताया आपको और यहाँ पर क्या बोलते हैं वाक भी आप कर सकते हैं यह एक दो किलो मेंटर लॉंग पार्क होगा और यहाँ पर देख सकते हैं अच्छी कासी greenery थी यहाँ पर लोग बैठे थे enjoy कर रहे थे अपना evening यहाँ के आसपास में एक चौ और यह है मेरा चोटा भाई अभी बढ़ी है वहाँ है यहाँ पर देख के सारे खुले मेले environment में और यह घर में आया पन और मेरी मामी ने बनाया गरम गरम बिर्यानी हमने कोलकाता स्टैल की बिर्यानी हम जाता खाते हैं लाइक जैसे बिर्यानी में चिकन का वह जोल बनाओ और देन उसको मिक्स करो और फिर रायता और सोर्बा के साथ खाओ तो यह हूँ मैं चिकन बिर्यानी को खाते हो आप देख सकते हैं थोड़ा ASMR vibes लाने के लिए और उसके बाद फिर यह है कस्टर्ड रात को फिर डिजर्ट हो गया थोड़ा सा आइस्क्रीम के साथ कस्टर्ड यह कस्टर्ड पाउडर से मेरी मामी ने बनाया था और वाटर मेलन और सोरे सी जेली मेलो आइस्क्रीम